हमारे घरों में बिजली के उपकरण बहुत होते हैं। तमाम काम हम बिजली से ही करते हैं। इन सबको तो हम ठीक नहीं कर सकते, लेकिन छोटी मोटी गड़बड़ियों को हम सुधारने का प्रयास करते हैं। इसी में एक यह उपकरण भी है, जिसे चूल्हा कहा जाता है। इसे भी हम आज साफ़ सफ़ाई करेंगे और इसका ये तार टूट गया है तो इसे हम जोड़ने का प्रयास करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम इसको खोलेंगे और खोलने के बाद इसको इन उपकरणों की सहायता से खोलेंगे, स्क्रू को ढीला करेंगे और फिर इसके अंदर की साफ़ सफ़ाई करने का प्रयास करेंगे। देख लीजिए इंडक्शन में होता क्या है। ये इसकी कॉयल है, तार है, गंदगी आप देख लीजिए कितनी गंदगी इसमें रहती है। तो आज हम इसको साफ़ करेंगे और दिखाएँगे कि आप लोग भी साफ़ करके इसे कैसे दुरुस्त रख सकते हैं। इस इंडक्शन चूल्हे को पूरी तरह खोलने के बाद हम इसकी पहले जो जाले लगे हैं मकड़ियों के, इसकी सफ़ाई एक ब्रश से करेंगे। तो इसको साफ़ करने के बाद फिर हम इसके तारों को साफ़ करेंगे और इसके कॉयल को साफ़ करेंगे ताकि इसकी कार्य क्षमता में कुछ वृद्धि हो जाए। और इसे हम देखिए, इसका पैनल है, इसमें कितनी धूल है। इसको सॉफ्ट हाथों से नहीं करेंगे तो ये टूट भी जाएँगे और ख़राब हो सकते हैं। इसको हम अभी पूरा साफ़ करके फिर आपको बताते हैं। अब हम धीरे धीरे इसके कॉयल की सफ़ाई करेंगे, जो कि बहुत ही सावधानी से करना है। तार आपस में सटे ना, नहीं तो ख़राब हो जाएँगे। और फिर ये चूल्हा, जिसे मोटी भाषा में आप कह सकते हैं, यह ख़राब भी हो सकता है। इसमें ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। इसके पंखे बहुत गंदे हो गए हैं, इसको भी साफ़ करना है और ताकि ये बढ़िया से हवा दे सकें। इसकी ब्लेड मोटी हो गई है, धूल जमने की वजह से बहुत मोटी हो गई है, बहुत मोटी परत। तीन साल बाद खुल रहा है तो गंदगी तो आएगी ही। इतनी मोटी परत है कि पेचकस से साफ़ करना पड़ रहा है और चाहे जैसे भी हो, लेकिन ज़्यादा ताकत आपको नहीं लगानी है। इसको साफ़ बहुत ही आराम से हमें करना है, कचरा बहुत है और साफ़ सफ़ाई करने के बाद ही फिर से हम इसे पेंच से कस देंगे। तो आप लोग देख लीजिए, इंडक्शन चूल्हे में बहुत कुछ नहीं होता। देखने में तो चार पाँच सौ के सामान लग रहे हैं, लेकिन इसे दो से तीन चार हज़ार तक लोग बेच रहे हैं। कितना कमाना चाहती हैं कंपनियाँ, से ही समझ में नहीं आता।
वज़न भी इसका बहुत नहीं है, तांबे का रेट भी नहीं है, लेकिन क्या क्या इसमें होता है कि इतना रुपया आप लोगों से लिया जा रहा है, इसको सोचने की बात है। कौन ये पैसा चोरी कर रहा है, इसे भी सोचने की बात है। अब हम इसके पंखों को निकाल के इसकी भी सफ़ाई कर देंगे ताकि एकदम से साफ़ हो जाए। अब यहाँ पे देखिए कितनी गंदगी है, लेकिन इसको भी साफ़ करेंगे और फिर आगे इसको कस करके अब फिट करेंगे इसको। इसके पंखे को अलग करके अब इसको भी साफ़ करेंगे ताकि यह पूरी तरह से साफ़ हो जाए और अच्छी तरह से हवा देने लगे ताकि ठंडा रहे। असली समस्या इन्हीं तारों में आती है जो यहाँ से टूट चुके हैं और इसे जोड़ने में काफ़ी परेशानी आती है, क्योंकि जोड़ने के बाद ये इधर उधर हो जाते हैं तो दिक्कत होती है। इसी को सावधानी से जोड़ के फिर मशीन को चालू किया जा सकता है और खाना बनना तैयार हो जाएगा।